हाय गाइस, तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं string in c programming. तो स्ट्रिंग बेसिकली c programming में क्या होता है, जैसे हमारे पास एक एरे होता है इंटीजर्स का, वैसे ही हमारे पास जब वही एरे कैरेक्टर्स का होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम स्ट्रिंग बोलते हैं इन c programming. ठीक है, जैसे हमने लास्ट वीडियोस में डिस्कस करा था, लेट से अगर मेरे पास कोई एरे है, ठीक है, जैसे कोई न्यूमेरिकल एरे है, ठीक है, जिसमें हम न्यूमेरिकल नंबर जो है उनको स्टोर करते हैं, ठीक है, तो ये हमारा क्या हो गया, न्यूमेरिकल एरे, ठीक है, ये हमारा न्यूमेरिकल एरे हो गया। ऐसे ही अगर हमारे पास कोई एरे है जिसमें हमने कैरेक्टर्स स्टोर करवाए हैं तो उस एरे को हम क्या बोलते हैं, उसको हम स्ट्रिंग बोलते हैं। अब लेट सपोज यहाँ पे मैंने कोई एरे ले लिया, ठीक है, जिसके अंदर मैंने कैरेक्टर स्टोर करवाए हैं, ठीक है, लेट से ए, उसके बाद लेट से मैंने बी स्टोर करवा दिया, ठीक है, बी के बाद मैंने सी स्टोर करवा दिया, उसके बाद मैंने डी स्टोर करवा दिया। तो ये चीज़ क्या है, ये एक क्या हो गया, ये एक स्ट्रिंग हो गया, ठीक है, ठीक है, इसको हम क्या बोल देते हैं, इसको हम स्ट्रिंग बोल देते हैं। तो बेसिकली स्ट्रिंग क्या है, characters of array of characters, ठीक है। तो इसको हम कैसे, इसमें हम कैसे वैल्यूज़ को स्टोर करवा सकते हैं, अगर मैं कोई एक स्ट्रिंग आपको डिफाइन करके दिखाऊं तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, कैर, क्योंकि एक कैरेक्टर एरे है, ठीक है, और यहाँ पे हम एरे का नेम लिखेंगे। लेट से मैंने नेम ले लिया, ठीक है, इसको इरेज कर देता हूँ मैं, यहाँ पे मैं कुछ नेम और ले लेता हूँ इसका। लेट से मैंने यहाँ पे कैरेक्टर इसका नेम ले लिया नेम, ठीक है, और इसके अंदर मैंने यहाँ पे हमने स्क्वायर ब्रेसेस ले ली, क्योंकि एरे की पहचान कैसी होती है, स्क्वायर ब्रेसेस से, ठीक है। तो इसका मतलब ये नेम क्या है, ये एक एरे है जो कि कैरेक्टर टाइप का है, ठीक है। अब इसमें हम क्या कर सकते हैं, इसमें हम कैरेक्टर स्टोर करवा सकते हैं। अब लेट से मैं इसमें अपना नेम स्टोर करवाना चाहता हूँ, तो यहाँ पे मैं कैसे लिखूँगा, यहाँ पे एस, उसके बाद यहाँ पे ए, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे सी, उसके बाद यहाँ पे एच, उसके बाद यहाँ पे आई, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा। तो ये क्या हो गया, ये मैंने अपना नेम स्टोर करवा दिया नेम एरे के अंदर, ठीक है। और एक बात और, जो भी हमारा एरे होता है, ठीक है, एक बात और, जो भी हमारा एरे या फिर स्ट्रिंग होता है, इसको मैं क्या बोल सकता हूँ, एक तो कैरेक्टर एरे बोल सकता हूँ, एक स्ट्रिंग बोल सकता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इसको सिंपल स्ट्रिंग बोलूँगा। और जो हमारा स्ट्रिंग एरे होता है उसका जो लास्ट एलिमेंट होता है ना, वो नल कैरेक्टर होता है, ठीक है। उसकी इंपॉर्टेंस क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। तो नल कैरेक्टर को हम कैसे लिखते हैं, ऐसे स्लैश बैक स्लैश और ज़ीरो, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा नल स्ट्रिंग हो गया, ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा नल स्ट्रिंग हो गया। तो मैं इसको कुछ डिफरेंट कलर से लिख देता हूँ। तो ये हमारा क्या है, ये हमारा नल नल कैरेक्टर है, नल कैरेक्टर। नल कैरेक्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है क्योंकि हर एक स्ट्रिंग के लास्ट में हमारा नल कैरेक्टर होता है। तो जब भी कोई स्ट्रिंग एंड होता है उसके एंड में ये जो नल कैरेक्टर है ये बाय डिफ़ॉल्ट हमारा जो कंपाइलर है उसको सेट कर देता है ताकि ये पता चले कि हमारा जो स्ट्रिंग है वो कहाँ पे एंड हो रहा है, ठीक है। तो जहाँ पे भी ये नल कैरेक्टर होगा हमारे स्ट्रिंग स्ट्रिंग के स्ट्रिंग में, वहाँ पे हमारा जो स्ट्रिंग है वो ख़त्म हो रहा है, ठीक है जी। और हमारा, हमारे जो कैरेक्टर्स हैं, ठीक है, वो मेमोरी में कैसे स्टोर होते हैं वो भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो लेट्स सपोज यहाँ पे हमारे पास ये हमारी मेमोरी है, ठीक है, जैसे ये मेरा नेम है सचिन, ठीक है, तो ये मेमोरी में कैसे स्टोर होगा, तो यहाँ पे मैं one two three four five six and seven, ठीक है, इसको मैं एक काम करता हूँ, इसको थोड़ा छोटा कर देता हूँ, ये थोड़ा बड़ा हो गया हमारा साइज़, तो इतना रख देते हैं इसको, ठीक है जी। थ्री फोर फाइव सिक्स, एक और यहाँ पे ब्लॉक बनेगा फॉर नल कैरेक्टर। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे एस स्टोर होगी, यहाँ पे ए, यहाँ पे सी, यहाँ पे एच, यहाँ पे आई और यहाँ पे एन, और लास्ट में हमारा जो है वो जो है वो नल पॉइंटर, नल कैरेक्टर यहाँ पे स्टोर होगा। अब यहाँ पे जो कैरेक्टर्स होते हैं वो हमेशा वन बाइट कंज्यूम करते हैं, ठीक है, जैसे इंट फोर बाइट कंज्यूम करता है, ऐसे ही जो कैरेक्टर्स होते हैं वो वन बाइट कंज्यूम करते हैं। अब लेट्स सपोज यहाँ पे जो एस है, अगर इसका एड्रेस टेन है, ठीक है, जो कि होता है बेस एड्रेस, ये बेस एड्रेस मैं आपको लास्ट वीडियोस में एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि बेस एड्रेस क्या होता है। जो हमारे एरे का फर्स्ट एलिमेंट होता है उसके एड्रेस को हम बेस एड्रेस बोलते हैं, ठीक है। तो अगर एस का एड्रेस यहाँ पे टेन है तो ए का एड्रेस क्या होगा, इलेवन होगा, सी का क्या होगा, ट्वेल्व होगा, एच का क्या होगा, थर्टीन होगा, आई का फोर्टीन, यहाँ पे एन का फिफ्टीन, और जो हमारा नल कैरेक्टर है उसका एड्रेस होगा सिक्सटीन, ठीक है जी। तो ये है मेमोरी रिप्रेजेंटेशन ऑफ स्ट्रिंग, ठीक है। और इसके बाद हम स्ट्रिंग को किसी दूसरे तरीके से भी हम स्ट्रिंग को डिफाइन कर सकते हैं। वो क्या तरीका है, जैसे हमने एक तो एक तो ऐसे करा, ठीक है, एक तो हमने ये करा, जो हमने एक तो हमने ऐसे स्ट्रिंग को डिफाइन किया। जो दूसरा तरीका है स्ट्रिंग को डिफाइन करने का वो है, हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं लिखूँगा कैर और यहाँ पे स्ट्रिंग का नेम लिखूँगा, स्ट्रिंग का नेम लिखूँगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने नेम ही ले लिया और यहाँ पे स्क्वायर ब्रेसिस लगा के अब यहाँ पे मैं डायरेक्ट स्ट्रिंग को असाइन करवा सकता हूँ। अब अब लेट से अगर मुझे अपना नेम असाइन करवाना है स्ट्रिंग में, इसमें इस इस वेरिएबल में अगर मुझे अपना नेम असाइन करवाना है तो मैं सिंपल यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे डबल कोट्स उसके अंदर मैं वैल्यू डाल दूंगा। अब लेट से अगर मैं अपना नेम लिखना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं सिंपल अपना नेम यहाँ पे डाल दूंगा और ऐसे इसको असाइन कर दूंगा। तो जो ये मेरा नेम है सचिन, वो इस नेम वेरिएबल के अंदर स्टोर हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें हमें, इसमें क्या होगा, जो कंपाइलर है वो ऑटोमेटिक ही इस स्ट्रिंग के लास्ट में जो नल कैरेक्टर है उसको अपेंड कर देगा, ठीक है। तो ऐसे हम स्ट्रिंग को डिफाइन करते हैं। अब चलिए हम स्ट्रिंग का प्रोग्राम देखते हैं और इसका प्रैक्टिकल करके देखते हैं कि कैसे स्ट्रिंग को हम प्रिंट करवा सकते हैं इन c programming. और एक चीज़ और है इसमें, जैसे हमारे जो नंबर्स होते हैं, ठीक है, वो किसी इंडेक्स के ऊपर स्टोर होते हैं, किसी इंडेक्स, हर एक नंबर का एक पर्टिकुलर इंडेक्स होता है और उस इंडेक्स का यूज़ करके हम उस नंबर को एक्सेस कर सकते हैं। ऐसे ही सेम केस हमारा कैरेक्टर्स के केस में भी होता है, क्योंकि एक तरीके से ये भी हमारा है तो एक एरे ही, और एरे में जो भी एलिमेंट स्टोर होते हैं वो एक पर्टिकुलर इंडेक्स के ऊपर स्टोर होते हैं, ठीक है। जैसे मैंने आपको एरे के वीडियोस में बताया ही है कि जो फर्स्ट एलिमेंट होता है एरे का, उसका जो इंडेक्स होता है वो ज़ीरो होता है, ठीक है। जैसे अगर ऐसा है तो इसका इंडेक्स क्या होगा, ज़ीरो होगा, क्योंकि ये फर्स्ट एलिमेंट है। उसके बाद हमारे जो इंडेक्स होते हैं वो एक एक करके इंक्रीज होते जाते हैं, ठीक है। तो जो हमारा लास्ट एलिमेंट होता है उसका जो इंडेक्स होगा वो होगा सिक्स, ठीक है। और एरे के एरे के लास्ट एलिमेंट का इंडेक्स हम कैसे फाइंड कर सकते हैं, जैसे कि लेट सपोज एरे में सेवन एलिमेंट हैं, ठीक है, तो उसके लास्ट एलिमेंट का इंडेक्स क्या होगा, seven minus one equal to six, ठीक है। तो अगर हमें लास्ट एलिमेंट का जो इंडेक्स है उसको फाइंड करना है तो हम क्या करते हैं, जितना साइज होता है हमारे एरे का उसमें से वन माइनस कर देते हैं, तो जो भी हमारा रिजल्ट आता है वो क्या होता है, इंडेक्स ऑफ लास्ट एलिमेंट, ठीक है जी। तो अब चलिए हम स्ट्रिंग का प्रोग्राम देखते हैं कि कैसे हम स्ट्रिंग को प्रिंट करवा सकते हैं इन c programming. तो हम आ चुके हैं अपने वी एस कोड के अंदर और यहाँ पे मैं एक न्यू फाइल क्रिएट करूँगा और इसका नेम यहाँ पे मैं लिख दूँगा इसको सेव करूँगा और इसका नेम यहाँ पे मैं लिख दूँगा स्ट्रिंग डॉट सी। ठीक है जी। तो यहाँ पे हमारी जो फाइल है वो क्रिएट हो चुकी है। अब यहाँ पे मैं अपना hash include stdio dot H लिखूँगा। उसके बाद हमारा जो मेन फंक्शन है उसको यहाँ पे मैं डिफाइन करूँगा वॉइड मेन। ठीक है, वॉइड की वी जो है वो स्मॉल आएगी और यहाँ पे अब मैं स्ट्रिंग को डिफाइन करूँगा। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे मैं सबसे पहले हम उसका उसकी डेटा टाइप लिखते हैं कैर। इसको मैं थोड़ा जूम इन कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। और यहाँ पे मैं अपने एरे का नेम लिख दूँगा नेम। ठीक है, और यहाँ पे हमारी स्क्वायर ब्रेसिस आ जाएंगी और इसमें अब मैं वैल्यू को असाइन करवा दूँगा। ठीक है, लेट से मेरा नेम मैंने इसमें असाइन करवा दिया सचिन। अब ये हमारा जो है वो स्ट्रिंग क्रिएट हो चुका है। ठीक है, इसमें मैं कमेंट डाल देता हूँ इनिशियल इनिशियलाइजेशन ऑफ स्ट्रिंग। ठीक है, इनिशियलाइजेशन लाइजेशन इनिशियलाइजेशन ऑफ स्ट्रिंग। तो ये हमने अपना स्ट्रिंग जो है वो इनिशियलाइज करवा दिया। इनिशियलाइज का मतलब क्या होता है कि वेरिएबल में वैल्यू को असाइन करवाना। ठीक है जी। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब हमें अब इस स्ट्रिंग की वैल्यू को जो है वो प्रिंट करवाना है। तो प्रिंट करवाने के लिए हम इसको कैरेक्टर बाय कैरेक्टर जो है वो प्रिंट करवाएंगे। कैरेक्टर बाय कैरेक्टर कैसे, जैसे जैसे मैंने आपको बताया कि ये एक एरे है, ठीक है, और हर एक एलिमेंट का एक इंडेक्स होता है। जैसे मैंने आपको दिखा, दिखाया भी था, एक बार फिर से आपको दिखा देता हूँ। जैसे ये देखो, जो एस है इसका इंडेक्स क्या होगा, ज़ीरो होगा। जो ए है उसका इंडेक्स क्या होगा, वन होगा। जो सी है उसका इंडेक्स क्या होगा, टू होगा। तो हम क्या करेंगे, हम इंडेक्स बाय इंडेक्स सभी वैल सभी कैरेक्टर्स को वन बाय वन प्रिंट करवाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे उसके लिए हम क्या करेंगे, हम लूप एक लूप का यूज़ करेंगे और हम यहाँ पे एक वेरिएबल लेंगे जिसमें हम जिसका हम यूज़ करेंगे कैरेक्टर बाय कैरेक्टर अपनी अपने स्ट्रिंग की वैल्यूज़ को प्रिंट करवाने के लिए। ठीक है, और यहाँ पे मैं इसमें ज़ीरो असाइन कर दूंगा सबसे पहले तो, क्योंकि हमें फर्स्ट कैरेक्टर को सबसे पहले प्रिंट करवाना है और फर्स्ट कैरेक्टर का जो इंडेक्स होता है वो ज़ीरो होता है। ठीक है, अब यहाँ पे मैं करूँगा क्या करूँगा, लूप का यूज़ करूँगा। यहाँ पे मैं लिखूँगा वाइल और यहाँ पे लिखूँगा I less than equal to. अब लेस देन इक्वल टू हमारे जो कैरेक्टर्स हैं हमारे स्ट्रिंग में वो कितने हैं, ठीक है, one two three four five and six. तो यहाँ पे मैं क्या लिखूँगा, फाइव।
फाइव क्यों लिखूंगा, क्योंकि हमारा जो लास्ट एलिमेंट है, ठीक है, जो लास्ट एलिमेंट है उसका जो इंडेक्स है वो क्या होगा, एन माइनस वन। जैसे मैंने आपको बताया था कि जितना हमारे एरे का साइज होता है उससे एक कम हमारे लास्ट एलिमेंट का इंडेक्स होता है। तो यहाँ पे हमारा जो लास्ट एलिमेंट है वो क्या है, एन है, उसका इंडेक्स क्या होगा, फाइव होगा, क्योंकि हमारे टोटल एरे का साइज कितना है, सिक्स है। तो इसलिए यहाँ से मैं ज़ीरो वन टू थ्री फोर और फाइव, ठीक है, तो यहाँ पे फाइव तक हमारी जो लूप है वो आइट्रेट करेगी और इसके अंदर मैं क्या करूँगा, वन बाय वन वैल्यूज़ को प्रिंट करवा दूंगा। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, यहाँ पे लिख दूंगा प्रिंट एफ और यहाँ पे लिख दूंगा परसेंटेज सी, क्योंकि हम कैरेक्टर कैरेक्टर बाय कैरेक्टर उसको प्रिंट करवा रहे हैं, इसलिए यहाँ पे मैं परसेंटेज सी लिखूंगा। और यहाँ पे मैं लिख दूंगा name of I, name of I, और उसके बाद यहाँ पे मैं आई को इंक्रीमेंट करवा दूंगा। ठीक है जी। अब कैसे हमारी जो लूप है वो आइट्रेट करेगी, सबसे पहले आई में क्या है, ज़ीरो है, तो यहाँ पे ये चेक करेगा I less than equal to five, ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे नेम ऑफ आई, आई में क्या है, ज़ीरो है, मतलब कि नेम के जीरोथ इंडेक्स पे जो एलि, जो एलिमेंट होगा उसको हम प्रिंट करवा देंगे। तो जीरोथ इंडेक्स पे हमारे क्या होगा, एस होगा। ये देखो जीरोथ इंडेक्स पे क्या है, एस है, तो ऐसे यहाँ पे हमारा प्रिंट हो जाएगा। ऐसे ही फिर ये आई को इंक्रीमेंट कर देगा, आई क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। फिर ऊपर जाएगा, one is less than five, condition true हो जाएगी। फिर यहाँ पे नेम ऑफ आई, आई में क्या है, वन है, मतलब कि नेम एरे के फर्स्ट इंडेक्स पे जो एलिमेंट है वो यहाँ पे प्रिंट हो जाए। अब फर्स्ट इंडेक्स पे कौन सा एलिमेंट है, ए है, तो ऐसे यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए प्रिंट हो जाएगा। ऐसे वन बाय वन करके सारे जो एलिमेंट्स हैं वो एरे के यहाँ पे प्रिंट हो जाएंगे। ठीक है जी। तो चलिए अब इसको हम सेव करके और रन करके देखते हैं कि हमारे जो स्ट्रिंग के एलिमेंट्स हैं वो यहाँ पे प्रिंट हो रहे हैं कि नहीं हो रहे। ठीक है, एरे में क्यों बोल रहा हूँ, आप एरे और स्ट्रिंग में कंफ्यूज मत हो जाना। एरे में क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये एक कैरेक्टर्स का एरे है, ठीक है, और कैरेक्टर्स के एरे को ही हम स्ट्रिंग बोल देते हैं। तो यहाँ पे मैं अब हम इसको कंपाइल करेंगे, यहाँ पे मैं लिखूंगा जीसीसी और यहाँ पे लिखूंगा स्ट्रिंग डॉट सी, इसको कंपाइल करेंगे तो ये देखिए हमारा जो प्रोग्राम है वो कंपाइल हो चुका है, इसमें कोई भी एरर नहीं है। अब हम आउटपुट को प्रिंट करवा के देख लेते हैं। तो ये देखिए सचिन हमारा जो स्ट्रिंग है वो यहाँ पे प्रिंट हो चुका है। ठीक है, स्ट्रिंग को प्रिंट करवाने का एक और तरीका क्या है, अब लेट्स सपोज हमें नहीं पता कि हमारे जो स्ट्रिंग की लेंथ है वो कितनी है। जैसे हमें तो यहाँ पे पता था कि हमारे स्ट्रिंग की लेंथ सिक्स है, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे फाइव तक अपनी लूप जो अल्ट्रेट करवा दी। अब लेट्स सपोज मुझे पता नहीं है कि मेरे एरे की या फिर मेरे स्ट्रिंग की लेंथ कितनी है, तो उसमें हम कैसे उस उसमें हम कैसे सारे स्ट्रिंग को प्रिंट करवाएंगे। जैसे मैंने आपको बताया था कि जो हमारा कंपाइलर है वो स्ट्रिंग के लास्ट में ऑटोमेटिकली नल कैरेक्टर को नल कैरेक्टर को ऐड कर देता है। तो हम इसी नल कैरेक्टर को चेक करेंगे। हम यहाँ पे क्या कंडीशन लगाएँगे कि जब तक हमारे स्ट्रिंग में नल कैरेक्टर नहीं आ जाता तब तक हमारा जो एरे है वो प्रिंट होता रहे, ठीक है, या फिर हमारा जो स्ट्रिंग है वो प्रिंट होता रहे। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब यहाँ पे मैं कंडीशन चेंज करूँगा। कंडीशन में यहाँ पे क्या चेंज करूँगा, यहाँ पे मैं लिखूँगा name of I while name of I while name of I not equals to null character, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या कंडीशन लगा रहा हूँ, अब आई में पहले क्या है, ज़ीरो है, तो यहाँ पे आ जाएगा नेम ऑफ ज़ीरो, मतलब कि नेम एरे का जो फर्स्ट एलिमेंट है वो अगर नल नहीं है तब ये प्रिंट करवा दे। अब फर्स्ट एलिमेंट में क्या है, एस है, तो S not equal to null, null character, ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी और ये यहाँ पे इसको प्रिंट करवा देगा, ठीक है। अब जैसे ही ये एन यहाँ पे आएगा, जैसे ही हमारा एन आएगा और, और हमारी जो आई है वो सिक्स हो जाएगी, तो यहाँ पे ये चेक करेगा name of six not equal to null, but जो हमारा लास्ट कैरेक्टर है, ठीक है, ये देखो name of six, name of six में क्या है हमारा नल कैरेक्टर है, तो यहाँ पे ये चेक करेगा name of six not equal to zero, not equal to null character, sorry, तो ये यहाँ पे हमारी जो कंडीशन है वो फॉल्स हो जाएगी, क्योंकि जो नेम ऑफ सिक्स है वो नल के इक्वल है। हमने यहाँ पे क्या कंडीशन लगाई है, नॉट इक्वल टू, तो ये कंडीशन जो है वो फॉल्स हो जाएगी और हमारा हमारी जो लूप है वो यहाँ पे एग्जिट हो जाएगी और हमारा जो स्ट्रिंग है वो फिर पूरा कंप्लीट जो है वो प्रिंट हो जाएगा। उसके आगे जब हमारे स्ट्रिंग में लास्ट कैरेक्टर नल आ गया उसके आगे वो प्रिंट नहीं करेगा। मैं इसको सेव करके इसको भी आपको प्रिंट करके एक बार दिखा देता हूँ। पहले मैं इसको दोबारा से कंपाइल करूँगा, कंपाइल करने के बाद दोबारा से इसको एग्जीक्यूट करूँगा तो ये फिर से देखिए हमारी जो आउटपुट है वो सेम ही आई है। अब लेट्स सपोज अगर मैं यहाँ पे इसको चेंज भी कर दूँ, ठीक है, इसमें मैं कुछ भी ऐसे मैं कुछ भी डाल दूँ, ठीक है, मैंने कुछ भी डाल दिया। अब इसकी मुझे लेंथ लेंथ को कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो हमारा कंपाइलर है वो इस स्ट्रिंग के एंड में बाय डिफ़ॉल्ट ही नल कैरेक्टर को ऐड कर देता है, ठीक है। तो अब मुझे यहाँ पे लेंथ पता हो चाहे ना पता हो, ये सिर्फ ये क्या चेक करेगा कि जब स्ट्रिंग के लास्ट में नल कैरेक्टर आ गया सिर्फ उस टाइम तक ही हमारा जो स्ट्रिंग है वो प्रिंट होगा। तो मैं अब इसको दोबारा से कंपाइल कर लेता हूँ। कंपाइल करके दोबारा से जब मैं इसको रन करूँगा तो इसने ये देखो ये सारा स्ट्रिंग है जो वो प्रिंट करवा दिया।
ठीक है, तो इस तरीके से भी हम अपने स्ट्रिंग को जो है वो प्रिंट करवा सकते हैं। तो ये है basics of string. I hope आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा कि स्ट्रिंग क्या होता है और कैसे हम स्ट्रिंग को यूज़ करते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपको इसमें कोई भी डाउट हो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और प्लीज़ बेल आइकन को हिट कर लेना ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, सीखते रहिए और सिखाते रहिए। Thank you for watching.